आज हम आपको रेफरेंस टैब के Caption ब्लॉक के अंतर्गत सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। जब आप एक ऐसी किताब पढ़ते हैं जिसमें ढेर सारे चित्र दिए गए होते हैं, ढेर सारी टेबल दी गई होती है या फिर चार्ट दिए गए होते हैं, तो वहाँ पर उन चित्रों के नीचे कुछ उनकी इंफॉर्मेशन दी गई होती है, तो वो इंफॉर्मेशन Caption कहलाई जाती है। इसके अलावा बुक के लास्ट में या फिर शुरुआत में एक टेबल बनाई जाती है जिससे हम आसानी से किसी भी चित्र पर, टेबल पर या फिर चार्ट पर आसानी से पहुंच सकें। Ms Word में भी आप Caption का इस्तेमाल करके आप ऐसी टेबल बना सकते हैं। Ms Word में इस तरह की टेबल बनाने में आपको एक और फ़ायदा होगा कि आप किसी भी टेबल या फिगर पर अगर तुरंत पहुंचना चाहते हैं तो आपको केवल अपने Keyboard से CTRL बटन को दबा करके अपने माउस से Left बटन पर Click करना होगा, जिससे आप आसानी से उस फिगर या उस टेबल पर पहुंच सकते हैं। चलिए अब इसे प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। आप देखेंगे हमने एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट इंसर्ट किया हुआ है जिसके अंदर हमने कुछ टेबल्स लिए हैं, कुछ इमेजेस लिए हैं, कुछ चार्ट्स लिए हैं और इसके अलावा हमने दो चार यहाँ पर इमेजेस लिए हैं। तो इसमें Caption लगाने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको किसी टेबल पर यहाँ पर Click करना होगा, उस टेबल को सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा insert caption का। आप इस पर Click कर दीजिए। इस पर Click करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा Caption का। यही सेम ऑप्शन अगर आप चाहें तो रेफरेंस टैब के Caption ब्लॉक के अंदर आप देखेंगे insert caption का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर आपको सिंपली Click करना है। इस पर जैसे आप Click करेंगे तो आप देखेंगे वही सेम ऑप्शन आपको यहाँ पर भी दिखाई देगा। तो यहाँ से भी आप इसे यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इस टेबल के ऊपर एक Caption क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे Caption में टेबल वन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर लेबल में ड्रॉप डाउन पे जैसे आप Click करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको चार्ट भी दिखाई दे रहा है, इक्वेशन भी दिखाई दे रहा है, फिगर्स भी दिखाई दे रहा है, टेबल्स भी दिखाई दे रहा है और लेजेंड्स भी दिखाई दे रहा है। तो बेसिकली हमने यहाँ पर टेबल को सेलेक्ट किया है, तो इसलिए हम यहाँ पर टेबल को सिलेक्ट करेंगे। टेबल को सिलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर इसकी पोजीशन है, तो पोजीशन में आप जो Caption चाहते हैं वो अबव यानी ऊपर की तरफ चाहते हैं या नीचे की तरफ चाहते हैं। तो बेसिकली हम इसके Caption को यहाँ नीचे की तरफ रखेंगे, तो हम यहाँ पर बिलो सिलेक्टेड आइटम को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर नीचे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा न्यू लेबल का। अगर आप टेबल के बजाय यहाँ पर कोई और लेबल क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप सिंपली न्यू टेबल पर Click करिए। न्यू लेबल पर Click करने के बाद यहाँ पर आप कोई भी लेबल का नाम दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर नाम दे देते हैं जीएसटी, और इसके बाद जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पर Click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जो इसकी कैटेगरी है वो जीएसटी नाम से यहाँ पर ऐड हो जाएगी। तो बेसिकली हम इस Caption को यहाँ पर नहीं चाहते हैं तो इसको हम सिलेक्ट करके यहाँ से इसे डिलीट लेबल कर देंगे। हम यहाँ पर वापस से टेबल को सिलेक्ट कर लेंगे।
इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा नंबरिंग्स का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फॉर्मेट दिखाई देंगे नंबरिंग्स के। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से अल्फ़ाबेट को भी ले सकते हैं, रोमन को भी ले सकते हैं या, या फिर नंबरिंग को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली हम नंबर को ही सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम इसे ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद इसके आगे हम अपना Caption टाइप कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं गुड्स एंड सर्विस टैक्स और उसके बाद यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो इस टेबल के जस्ट नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको टेबल वन और यहाँ पर गुड्स एंड सर्विस टैक्स आपको दिखाई दे जाएगा। तो इस तरीके से आप किसी भी इमेज पर, किसी भी टेबल पर या तो किसी भी चार्ट के ऊपर इस तरीके का Caption लगा सकते हैं। तो इसी तरीके से हम नीचे की तरफ आते हैं। नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर हमने एक चार्ट लिया हुआ है, तो इस चार्ट को हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, चार्ट के ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमें ऑप्शन दिखाई देगा Caption का, insert caption पे हम क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पर insert caption पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमें टेबल दिखाई दे रहा है, बट ये जो डॉक्यूमेंट है हमारा वो टेबल नहीं है, वो एक चार्ट है। तो यहाँ पर हम इसे चार्ट को सिलेक्ट करेंगे। चार्ट को सिलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर भी आप इसे Caption दे सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर चार्ट को एक Caption दे देते हैं। Caption टाइप करने के बाद आप यहाँ पर पोजीशन को सेट कर लीजिए बिलो फ्रॉम सेलेक्टेड आइटम और यहाँ सिंपली ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर चार्ट वन आपको दिखाई दे रहा है। नीचे की तरफ आप जाएंगे तो नीचे की तरफ आपको एक इमेज दिखाई देगा। सेम इस इमेज पर भी हम Caption को यूज कर सकते हैं। तो इसके ऊपर हम राइट क्लिक करेंगे, वापस से insert caption पर क्लिक करेंगे। insert caption पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब आप देखेंगे आपको चार्ट दिखाई दे रहा है। तो बेसिकली हमारा जो लेबल है वो चार्ट नहीं है, वो एक फिगर है। यहाँ पर हम ड्रॉप डाउन को सिलेक्ट करके यहाँ पर फिगर को सिलेक्ट करेंगे और फिगर के सामने यहाँ पर अपना Caption टाइप कर दीजिए। जैसे मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ वाईफाई डिवाइस। वाईफाई डिवाइस लिखने के बाद हम यहाँ पर ओके बटन पर सिंपली क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप देखेंगे इसके जस्ट नीचे फिगर वन वाईफाई डिवाइस आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। और उसके बाद हम नीचे की तरफ और जाते हैं, यहाँ पर भी हमने कुछ इमेजेस इंसर्ट की हैं, तो इसके ऊपर भी हम फटाफट Caption लगा लेते हैं। राइट क्लिक करेंगे, insert caption पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं विंडोज टेन। उसके बाद यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे। नीचे की तरफ आप देखेंगे इसका भी Caption यहाँ पर लग गया। और भी जितनी इमेजेस हैं मैं इस पर फटाफट Caption क्रिएट कर लेता हूँ, insert caption पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं इसका भी Caption टाइप कर लेता हूँ। जिसके बाद यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो इस तरीके से आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जितने भी इमेजेस या फिर फिगर्स हैं, उन सभी पर आप यहाँ पे Caption यूज कर सकते हैं। आप देखेंगे हमारा जो ये वाला Caption है वो सेंटर में यहाँ पर आ रहा है, तो इसको आप लेफ्ट में करने के लिए होम बटन पे जाकर के यहाँ पर लेफ्ट अलाइनमेंट को सिलेक्ट करेंगे तो आपका ये जो Caption है वो लेफ्ट साइड में एडजस्ट हो जाएगा। अब हमें इसकी टेबल इंसर्ट करनी है, तो हम यहाँ पर नीचे की तरफ आ जाते हैं। नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर इस टेबल को इंसर्ट करेंगे। तो टेबल को इंसर्ट करने के लिए हमें जाना होगा यहाँ से रेफरेंस टैब पे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा इंसर्ट टेबल एंड फिगर का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर काफ़ी सारे फॉर्मेट दिखाई देंगे कि आप, आप किस तरीके का टेबल प्रीव्यू चाहते हैं। तो यहाँ से आप टैब लीडर को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसा भी आप यहाँ पर चाहते हैं वैसे डॉट्स को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं।
और उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा Caption लेबल। तो यहाँ पर जिस Caption को आप सिलेक्ट करेंगे केवल वही Caption आपको यहाँ पर रिप्रेजेंट होगा। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर चार्ट का यूज़ किया था, फिगर का यूज़ किया था और टेबल का यूज़ किया था। तो सबसे पहले हम यहाँ पर फिगर को सिलेक्ट करते हैं। फिगर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ओके बटन पे हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। ओके बटन पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमने यहाँ पर तीन फिगर्स को इंसर्ट किया था, तीनों के तीनों फिगर्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं और साथ ही उनके पेज नंबर्स भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। जैसे मान लीजिए फिगर वन की अगर हम बात करें वाईफाई डिवाइस की, वो हमारा बेसिकली पेज नंबर फोर पर है और अगर हम बात करें फिगर नंबर टू की विंडोज़ टेन ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो वो बेसिकली हमारा पेज नंबर छः पर है। और इसी तरीके से अगर हम बात करें पेज नंबर थ्री की, तो वो आप देखेंगे यहाँ पर पेज नंबर सात पे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर टेबल को इंसर्ट करना चाहते हैं, यानी जितनी भी टेबल इस डॉक्यूमेंट में है सभी टेबल्स को यहाँ पर इंसर्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आपको इसी ऑप्शन पर जाना होगा और यहाँ पर आपको केवल Caption चेंज कर देना होगा। यहाँ पर क्लिक करके जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टेबल को सिलेक्ट करेंगे और जैसे यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमने जितनी भी टेबल इस डॉक्यूमेंट में बनाई थी वो यहाँ पर इंसर्ट हो गई है। बेसिकली हमने केवल एक टेबल का यहाँ पर यूज़ किया था, तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स का वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से हमने चार्ट भी बनाया था, तो चार्ट के लिए भी आप सेम इसी ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको केवल चार्ट को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो चार्ट का टेबल था वो भी आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। अब अगर आप किसी टेबल पे, किसी चार्ट पे या किसी फिगर पर जाना चाहते हैं तो आपको अपने Keyboard से केवल CTRL बटन को दबा के रखना है और यहाँ पर जिस भी टेबल या जिस भी फिगर पर आप क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली उस फिगर पर यहाँ पर पहुंच जाएंगे, यानी डायरेक्टली आप उस Caption पर जंप कर जाएंगे। तो इसी तरीके से अगर आप किसी टेबल पर जाना चाहते हैं या किसी चार्ट पर जाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप CTRL को दबा करके जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप सीधे उस चार्ट पर यहाँ पर जंप कर जाएंगे। इसके अलावा अगर मान लीजिए यहाँ पर हम कुछ एडिटिंग कर लेते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पर इसके Caption में कुछ चेंजेस कर दी, मान लीजिए यहाँ पर स्टूडेंट परफॉर्मेंस लिखा है तो इसके आगे हम यहाँ पर कुछ ऐड कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं इन इंडिया। एडिटिंग करने के बाद नीचे की तरफ अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारी उस टेबल में किसी तरह की कोई भी एडिटिंग नहीं हुई है। तो आपको यहाँ पर सिंपली इस वाली टेबल को क्लिक करके यानी सिलेक्ट करके रखना होगा और यहाँ पर आपको रेफरेंस टैब में एक ऑप्शन दिखाई देगा अपडेट टेबल का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अपडेट एंड टेबल का, इसको आपको सिलेक्ट करना है और जैसे यहाँ पर ओके बटन पे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जो भी हमने एक्स्ट्रा एडिटिंग की थी अपने उस Caption में वो यहाँ पर अपडेट हो गई। इसी तरीके से अगर आप फिगर में एडिटिंग करना चाहते हैं या फिर टेबल में एडिटिंग करना चाहते हैं, यानी टेबल और फिगर के Caption में कोई एडिटिंग करना चाहते हैं तो डायरेक्टली आप इसे यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको दिखाई देगा क्रॉस रेफरेंस का। तो क्रॉस रेफरेंस से रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, मैं आई बटन पर आपको इसका लिंक दे दूंगा, वहां से इसे देख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में भी मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल इसका दिखा देता हूँ कि क्रॉस रेफरेंस बेसिकली किस तरीके से काम करता है। तो बेसिकली ये भी एक लिंक जनरेट करने का ही काम करता है। जैसे मान लीजिए हम नीचे की तरफ आ जाते हैं और इसमें से किसी भी टेबल या फिगर का हम कोई लिंक बनाना चाहते हैं किसी अदर पेज पर, सेम जैसे हमने यहाँ पर कंट्रोल दबा करके हम डायरेक्टली उस फिगर पर पहुंच गए थे, उसी तरीके से आप क्रॉस रेफरेंस का यूज़ करके आप लिंक जनरेट कर सकते हैं। तो कैसे कर सकते हैं, इसके लिए आपको सिंपली क्रॉस रेफरेंस पर क्लिक करना होगा। क्रॉस रेफरेंस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर रेफरेंस टाइप सेलेक्ट करेंगे। रेफरेंस टाइप में आप यहाँ पर जो भी सेलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए आप कोई चार्ट सेलेक्ट करना चाहते हैं, यानी आपने किसी चार्ट का यूज़ किया है या फिर किसी इक्वेशन का यूज़ किया है, फिगर का यूज़ किया है या टेबल का यूज़ किया है। तो बेसिकली हमने तीन चीज़ों का यूज़ किया है यहाँ पर, चार्ट का, फिगर का और टेबल का। तो हम यहाँ से मान लीजिए टेबल को सिलेक्ट करते हैं। टेबल को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे हमारी वो टेबल दिखाई दे जाएगी। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर फिगर को सिलेक्ट करेंगे तो हमने जितनी भी फिगर्स का यहाँ पर इस डॉक्यूमेंट में यूज़ किया होगा वो सभी फिगर आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएंगी। तो इसमें से आप कुछ भी सिलेक्ट कर लीजिए, जैसे मान लीजिए हम पहला वाला फिगर यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर इसे इंसर्ट कर देते हैं। इंसर्ट पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर वो Caption हमें दिखाई देगा। और अगर आप इस Caption पर डायरेक्टली जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे करंट डॉक्यूमेंट पर जाने के लिए आपको कंट्रोल प्लस फॉलो लिंक पर क्लिक करना होगा। तो आपको क्या करना है, कंट्रोल दबा के रखना है, इस वाले टेक्स्ट पर सिंपल क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्टली आपको उसी जगह पर जंप करा देगा जिस तरीके का काम हमारा यहाँ इंसर्ट टेबल फिगर भी कर रहा था। तो इस तरीके से आप रेफरेंस टैब के Caption ब्लॉक के सभी ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।